आज ही Doubtnut App डाउनलोड करें। Doubtnut पर होगा अब आपके सभी मैथ्स, केमिस्ट्री, PHYSICS और बायोलॉजी डाउट्स का सफाया। बस अपने क्वेश्चन की फोटो खींचो, उसे क्रॉप करो और तुरंत Video Solution पाओ। Download now.
एक भार एक भारहीन स्प्रिंग से लटका है जिससे इसकी लंबाई में साम्यावस्था में, ठीक है, x सेंटीमीटर की वृद्धि हो जाती है। जब इसे दो समान भागों में काट लिया जाता है तब इसके बड़े भाग तथा जिसकी लंबाई 60 सेंटीमीटर है पर इसी भार को लटकाने पर, मतलब भार समान है, इसकी लंबाई में वृद्धि इतने सेंटीमीटर होती है और जब इसे छोटे भाग से लटकाते हैं तब लंबाई में वृद्धि इतनी होती है। तब हमें बताना है कि वो x क्या है, ठीक है, ये वाली x हमें निकालनी है। बच्चों देखिए, इस वाले सवाल को सोल्व करने से पहले आपको छोटी छोटी सी एक दो चीजें याद होनी चाहिए, ठीक है, कि जब भी किसी भी भार को हम लोग स्प्रिंग पर लटकाते हैं तो उसके अंदर एक प्रत्यानयन बल उत्पन्न हो जाता है जो कि विपरीत दिशा में होता है mg के, ठीक है, लटकाने पर। तो माना हमने क्या मान लिया, माना जो वास्तविक लंबाई है स्प्रिंग की, है ना, स्प्रिंग की स्प्रिंग की वास्तविक लंबाई वो हम कितनी मान लेते हैं, वास्तविक लंबाई ये है हमारे पास में स्मॉल एल। क्या मेरी बात क्लियर है ना? और साम्यावस्था में क्या होता है, साम्यावस्था में जैसे कि ये हमारे पास में स्प्रिंग है, ठीक है, और ये स्प्रिंग पर ये हमने यहाँ पर ये m का लटका दिया तो नीचे की तरफ में क्या लगेगा mg, और ऊपर की तरफ में क्या लगेगा हमारे पास में F, प्रत्यानयन जो बल आता है, है ना, spring force that is K X, ठीक है, यानी कि इस जगह पर क्या हो जाएगा साम्यावस्था में ये आ जाएगा mg जो हो जाएगा वो के एक्स के बराबर होगा, होगा कि नहीं होगा? समीकरण नंबर एक कर दीजिए। अब यहां पर बोला गया है कि स्प्रिंग को दो बराबर भागों, मतलब दो अनइक्वल पार्ट में काटा जाता है, क्योंकि एक बड़ा है और एक छोटा है, अनइक्वल में काटा जाता है। तब मान लेते हैं कि जो उसका स्प्रिंग नियतांक जो है, है ना, काटने पर, काटने पर स्प्रिंग है ना नियतांक कितने हो जाते हैं, वो हो जाते हैं हमारे पास में के वन व के टू, ठीक है, ये तो आप सब लोग जानते ही हो, ठीक। के वन बड़े वाले के लिए मान लीजिए, यानी कि जो हमारे पास में के वन हो जाएगा और एक्स, एक्स वन यही बराबर किसके हो जाएगा, ये हो जाएगा हमारे पास में के टू, है ना, और x minus, sorry K two L minus, यहां पर ये मैं थोड़ा सा मैं डायरेक्टली लिख देता हूं, देखिएगा कैसे, जो के टू के वन है हमारे पास में वो कि, उसके लिए संतुलित लंबाई कितनी 60 सेंटीमीटर, उसकी लंबाई 60 दी गई है, यही बराबर किसके हो जाएगा जो के टू है, है ना, अब उसकी लंबाई कितनी बची दूसरे वाले भाग की, वो एल माइनस साठ बची, बची कि नहीं बची, ठीक है, और यही बराबर किसके हो जाएगी, के एल के हो जाएगी। देखिए तब ध्यान से देखिएगा, इसको समीकरण नंबर दो नाम दे देते हैं। क्या मेरी बात क्लियर है, क्योंकि हमने वास्तविक लंबाई इसकी इतनी मानी थी। अब ध्यान से देखिएगा कि जो हमें सवाल में दिया गया है, है ना, प्रश्नानुसार, प्रश्नानुसार क्या होता है कि जो mg है है ना, जब हमने उसको इससे लटकाया तो 7.5 की वृद्धि हो जाती है, यानी कि ये कितना हो जाएगा K1 one इंटू सात पॉइंट पांच, ठीक है। और ये तो हमारे पास में समीकरण नंबर तीन, ऐसे करके डालते चले जाइए। और जो दूसरा है उसके लिए mg बराबर ये कितना हो जाएगा K2 और ये कितना हो जाएगा 5.0 हो जाएगा। ये समीकरण नंबर चार हो गई हमारे पास में, ठीक है। तो यहां से ध्यान से देखिएगा, मेरे पास में जो K1 का मान आ जाएगा, है ना, K1 बराबर वो कितना हो जाएगा के एल बाई सिक्सटी। अरे भाई ये देखिए ना, ये रहा, यहां से K1 जो है वो के एल बाई सिक्सटी हमने लिख लिया, ठीक है। और K2 बराबर कितना हो जाएगा, K2 बराबर हो जाएगा K L by K L by L minus sixty, ठीक है। ये दोनों के मान हम, हम लोग यहाँ पर रख देते हैं। तो जैसे ही हमने इन दोनों के मान यहाँ पर रखे तो K1 बटे के टू, या फिर पहले ऐसे करके कर लीजिए आप, K1 बटे के टू जो आ जाएगा, के एल से के एल कट जाएगा, ये आ जाएगा हमारे पास में पांच दशमलव जीरो और बटे में कितना आ जाएगा सात पॉइंट पांच, ठीक है। और यही बराबर किसके हो जाएगा, एल माइनस सिक्सटी बटे सिक्सटी के, ठीक है। तो अब ध्यान से देखिएगा, मैंने ढाई से काटे दो बार, ढाई से काटे तीन बार, यानी कि ये हो जाएगा हमारे पास में दो बटा तीन बराबर कितना हो जाएगा एल माइनस साठ बटे साठ, ठीक है। ये हो गया। तो यहां से एल का मान कितना आ गया अपने पास में, देखिए 120 बटे तीन यानी कि 40 और प्लस साठ यानी कि 100, एल बराबर कितना आ गया हमारे पास में 100 सेंटीमीटर, यानी कि लंबाई कितनी थी उसकी एक्चुअली में 100 सेंटीमीटर की थी जो हमारे पास में वो थी, ठीक है। अब हमारे पास में जो समीकरण एक और तीन है, ठीक है, समीकरण एक व तीन से, ठीक है, समीकरण एक व तीन से क्या हो जाएगा कि जो के एक्स है वो बराबर किसके है, वो है हमारे पास में के वन और इंटू सात पॉइंट पांच है कि नहीं है, ठीक है। तो इसको, अच्छा इसको समीकरण नंबर पांच कर दीजिए और इसको हम लोग छह नंबर कर देते हैं, ठीक है। तो जैसे ही हमारे पास में ये वाला मान आ गया, अब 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 अपन इजीली निकाल सकते हैं, है ना। दो और पांच से देखिए, ये तो एक और तीन से तो ये हो गया समीकरण, है ना, दो व पांच से, ठीक है। ये कितना हो जाएगा हमारे पास में, ये हो जाएगा के वन इंटू साठ बराबर जो हो जाएगा वो हो जाएगा के टू और सौ माइनस साठ के बराबर, ठीक है। तो ये मेरे पास में कितना निकल कर आ जाएगा के इंटू सौ के बराबर, एल की एल की जगह पर हमने सौ रख दिया है। तब देखिए यहां से जो मेरे पास में के वन का मान आ गया, यहां से इसको बटे में करेंगे तो ये दस बटा छह हो जाएगा, दो से कट करेंगे तो पांच बटा तीन यानी कि पांच के बटे तीन के बराबर आ गया। समीकरण नंबर सात कर दीजिए। तो समीकरण छह और सात से देखिए, है ना, समीकरण समीकरण छह व सात से, ठीक है बेटा, समीकरण छह और सात से क्या हो जाएगा हमारे पास में, यहाँ पर के एक्स बराबर ये है, इसके अंदर के वन का मान रख देंगे, यानी कि के एक्स बराबर पांच के बटे तीन गुणा कितना आ जाएगा सात पॉइंट पांच, के ने के को काट दिया तो यहाँ पर जो x बराबर आ गया बटे दस कर दीजिए, यानी कि पांच इंटू पिचहत्तर और बटे कितना आ जाएगा हमारे पास में तीन, ठीक है।
तो ये कितना आ जाएगा? तीस तीस, सॉरी, है ना? तो ये पांच छंग तीस तो ये बार कट गया और छह से छह कम छह, है ना? बचा एक, छह दूनी बारह, बचे तीन पॉइंट पांच। ये आ गया हमारे पास में तो सेंटीमीटर में, यानी कि जो x बराबर आएगा वो आ जाएगा बारह पॉइंट पांच सेंटीमीटर। ये लीजिए भाई, ये हमारा उत्तर होगा। तो चलिए विकल्पों में देख लेते हैं ना, यहाँ तो कोई सा भी सही नहीं है बच्चा। यहाँ पर कुछ शायद इस, ये मिस्टेक हो गई है, यहाँ पर 12.5 सेंटीमीटर कर लीजिएगा, अ हमारा सही है बेसिकली अगर देखा जाए तो, क्योंकि यहाँ पर जो हमारे पास में आंसर है वो 12.5 ही आएगा। धन्यवाद।
Class सिक्स से ट्वेल्थ से लेके NEET I I T JEE mains और एडवांस के लेवल तक दस मिलियन से ज़्यादा स्टूडेंट्स का भरोसा। आज ही डाउनलोड करें Doubtnut App या WhatsApp कीजिए अपने डाउट्स आठ चार सौ चार सौ चार सौ पर।